दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं profile recommendation के बारे में कि profile recommendation जो है ये होता क्या है, इसका यूज कैसे करना है और यदि आपके profile recommendation के अंदर यदि Flagged Content का इशू आ जाता है तो इसको कैसे फिक्स करना है दोस्तों, सारा हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे दोस्तों। बस आपको वीडियो को पूरा देखना है। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों कि profile recommendation या पेज रिकमेंडेशन होता क्या है। यदि आपका एक प्रोफाइल है तो ये फिर profile recommendation के नाम से दिखाएगा और यदि पेज है तो पेज रिकमेंडेशन के नाम से यहाँ पे दिखाएगा। तो ये होता क्या है दोस्तों, तो इसके अंदर बहुत सारे features होते हैं दोस्तों, जिसकी मदद से यहाँ पे आप जो है ये पता कर सकते हैं कि आपका जो प्रोफाइल है या पेज है वो कितना तेज़ी से ग्रो हो रहा है या ग्रो हो रहा है या नहीं हो रहा है। सारा चीज़ आप इसके अंदर जो है दोस्तों देख सकते हैं। तो ये जो features है दोस्तों ये आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। जैसा ही आप अपने फेसबुक को ओपन करेंगे और यहाँ पे अपने प्रोफाइल में जो है क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे सी डैशबोर्ड में आप जो है क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे नीचे देखने के लिए मिलेगा। जैसे मैं यहाँ पे क्लोज करके फिर से खोल के आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे सी डैशबोर्ड में क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए नीचे यहाँ पे टूल्स में ये जो features है profile recommendation वाला देखने के लिए मिल जाएगा। यदि नहीं दिखा रहा तो आप यहाँ पे सी मोर में क्लिक करेंगे तो नीचे यहाँ पे दिखा देगा। मेरा यहाँ पे ऊपर में दिखा रहा है, तो इसमें आप जैसा ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो सारा चीज़ यहाँ पे खुल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे यदि आपके प्रोफाइल या पेज में किसी भी तरह का कोई भी वायलेशन रहेगा तो वो सारा चीज़ यहीं पे आपको जो है देखने के लिए मिल जाएगा और आप यहीं से उसको सुधार कर सकते हैं। जैसे मेरा यहाँ पे देख सकते हैं Flagged Content का यहाँ पे इशू आया हुआ है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे बोल रहा है कि profile has no violation, मेरे प्रोफाइल में किसी तरह का कोई भी वायलेशन नहीं है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे अकाउंट स्टेटस में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे यदि आपके प्रोफाइल में कोई भी रिस्ट्रिक्शन वगैरह रहेगा तो वो यहाँ पे शो कर देगा। तो मेरा यहाँ पे कोई भी रिस्ट्रिक्शन वगैरह नहीं है। इसके अलावा दोस्तों यदि आप मोनेटाइजेशन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी आप जो है चेक कर सकते हैं कि आपके इन स्ट्रीम एड में, स्टार्स में या रील्स वाले एड में किसी तरह का कोई भी इशू है क्या। यहाँ पे यदि ग्रीन दिखा रहा है दोस्तों तो कोई भी इशू यहाँ पे नहीं रहेगा, ठीक है। तो यहाँ से हम बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मेरा एक इशू यहाँ पे दिखा रहा है Flagged Content का। आपका जो भी इशू रहेगा यहाँ पे शो कर देगा, ठीक है। तो profile recommendation को इसलिए बनाया गया है दोस्तों ताकि आप जो है खुद ही से चेक कर सकते हैं कि आपका प्रोफाइल या पेज जो है वो ग्रो हो रहा है या नहीं हो रहा है। इसको आप जो है खुद ही से चेक कर सकते हैं। और फेसबुक जो है वो यदि आपका प्रोफाइल बढ़िया रहेगा, इसमें कोई भी इशू या कोई भी वायलेशन वगैरह नहीं रहेगा तो आपका जो प्रोफाइल है दोस्तों फेसबुक उसको खुद ही दूसरे लोगों को रिकमेंड करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा एक इशू यहाँ पे दिखा रहा है Flagged Content वाला। तो यहाँ पे मैनेज कंटेंट में मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए नीचे दिखा रहा है, यहाँ पे डायरेक्ट बोल रहा है कि पोस्ट we want recommend, मतलब कि मेरा जो पोस्ट है दोस्तों वो रिकमेंड नहीं होगा। दोनों चीज़ रिकमेंड होता है, पोस्ट भी और प्रोफाइल भी या पेज भी, ठीक है, यदि पेज रहे तो।
तो यहाँ पे साफ बोल रहा है कि मेरा जो पोस्ट है वो रिकमेंड नहीं होगा। तो कारण क्या है वो जानने के लिए यहाँ पे दो दिखा रहा है। तो यहाँ पे फर्स्ट वाले में क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे क्या दिखा रहा है, बोल रहा है this post may go against our community guidelines की, मतलब कि मेरा जो पोस्ट है दोस्तों वो कम्युनिटी गाइडलाइंस के यहाँ पे खिलाफ जा रहा है, इसलिए ये जो पोस्ट है ये मेरा रिकमेंड नहीं होगा। तो यहाँ से यदि इस चीज़ को मैं हटाना चाहता हूँ, नीचे यहाँ पे और भी बोल रहा है कि क्या-क्या इम्पेक्ट करेगा ये और ये आया क्यों है, सारा चीज़ यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ से पढ़ सकते हैं। यहाँ पे बोल रहा है कि किस तरह का कंटेंट जो है वो आपको नहीं बनाना है या अपलोड नहीं करना है। तो इस चीज़ को हटाने के लिए दोस्तों जब तक आप इस चीज़ को हटाएंगे नहीं, यहाँ किसी तरह का कोई भी वायलेशन वगैरह नहीं होना चाहिए। जब तक आप इस चीज़ को हटाएंगे नहीं, आपका पोस्ट और आपका प्रोफाइल या पेज जो भी रहे वो रिकमेंड नहीं होगा, रिकमेंडेशन में नहीं जाएगा और आपका जो पेज है या प्रोफाइल है वो ग्रो नहीं करेगा। तो इस चीज़ को ठीक करने के लिए यहाँ पे जो भी इशू दिखा रहा है इसको आपको हटाना पड़ेगा। हटाने के लिए यहाँ पे नीचे टेक एक्शन में आपको क्लिक करना है और इसको क्या करना है, डिलीट कर देना है। जैसे मैं यहाँ से इसको डिलीट कर देता हूँ, तो मैं यहाँ से इसको डिलीट मार देता हूँ। उसके बाद देखते हैं कि ये जो वायलेशन है ये हटता है या नहीं हटता है। तो यहाँ से बैक जाता हूँ। बैक जाने के बाद दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे एक हट गया। उसके बाद यहाँ पे एक और दिखा रहा है, इसमें भी क्लिक करते हैं और देखते हैं इसमें क्या दिखा रहा है। इसमें देखिए यहाँ पे सेंसिटिव कंटेंट का यहाँ पे इशू दिखा रहा है। इस वाले वीडियो में हो सके यहाँ पे जो बताया गया है इसमें से कोई मिस्टेक हुआ होगा इस वीडियो के अंदर, इसलिए सेंसिटिव कंटेंट के अंतर्गत चला गया। तो ये भी जो है दोस्तों ये भी कम्युनिटी गाइडलाइंस के खिलाफ है और यहाँ पे ये भी पोस्ट जो है ये नहीं जाएगा रिकमेंड में। तो इसको भी ठीक करने के लिए हम यहाँ पे टेक एक्शन में क्लिक करेंगे और इसको भी डिलीट कर देंगे, ठीक है। तो उसके बाद बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद दोस्तों रिफ्रेश करेंगे हम, तो देखिए सारा चीज़ यहाँ से ठीक हो गया। तो हम जो है यहाँ से बैक आएंगे और एक बार यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे और देखते हैं यहाँ पे ये हटा या नहीं। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे ये हट गया है। और अब यहाँ पे बोल रहा है कि कंटेंट is recommendation, मतलब कि अब हमारा जो कंटेंट है दोस्तों वो रिकमेंड में जाएगा और प्रोफाइल में कोई भी इशू यहाँ पे नहीं बता रहा है। यानी दोस्तों ये जो फीचर्स है ये बहुत बढ़िया है। यदि आपके प्रोफाइल या पेज में किसी भी तरह का कोई भी वायलेशन या इशू आ जाता है तो आप यहाँ से चेक भी कर सकते हैं और उसको ठीक भी कर सकते हैं। यहीं से बहुत ही आसानी से चेक भी हो जाता है और ठीक भी हो जाता है। तो आप इसको जब भी यहाँ पे खोले दोस्तों तो आपको यहाँ पे चेक करना है कि आपका यहाँ पे कोई भी इशू या वायलेशन यहाँ पे दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है। यदि दिखा रहा है तो आप फ़ौरन उसको ठीक कर लीजिए ताकि आपका जो प्रोफाइल है दोस्तों वो रिकमेंड में जाए और आपका जो पेज या प्रोफाइल है वो काफ़ी तेज़ी से ग्रो करे। ये बेसिकली ग्रो करने के लिए ही बनाया गया है।
ठीक है। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए दोस्तों कि आपके प्रोफाइल या पेज में ये जो ऑप्शन है profile recommendation वाला, ये शो कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए दोस्तों। और यदि आपका फेसबुक या इंस्टाग्राम से रिलेटेड कोई भी सवाल हो दोस्तों तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिए, मैं आपको हंड्रेड परसेंट रिप्लाई करूंगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Jai Hind दोस्तों।